सबसे पहले तो मैं माँ शारदा के चरणों में अपना सादर प्रणाम करता हूँ। उसके बाद में मैं अपने माता पिता और समस्त गुरुजनों को मेरा सहृदय प्रणाम करता हूँ और समस्त श्रोतागणों को मेरा नमस्कार। मैं पंकज वर्मा, पुत्र श्रीमान लक्ष्मण वर्मा, श्री दिगंबर जैन सन्मति सागर उच्च माध्यमिक विद्यालय का छात्र हूँ, जो आज आपके सामने कुछ पत्रों की समीक्षा ये लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ। मैं Jansarokarmanchtonk के आदरणीय वरिष्ठ साहित्यकार अशोक सक्सेना जी एवं देवेंद्र जोशी जी का पत, पाती अपनों के तहत मुझे पत्र वाचन और समीक्षा के लिए फेसबुक लाइव श्रृंखला से जोड़ने के लिए उनका बहुत बहुत आभार प्रकट करना चाहता हूँ। हमारे आदरणीय वरिष्ठ साहित्यकार एवं प्रशासनिक अधिकारी डॉक्टर सूरज सिंह नेगी जी एवं मीना सिरोला जी के के अथक प्रयासों से पत्र पिता के पुस्तक हाल ही में प्रकाशित हुई है। इसी पुस्तक में से मैं दो पत्रों की समीक्षा प्रस्तुत करूँगा। इससे पूर्व मैं डॉक्टर नेगी जी, सबके प्रिय हमारे डॉक्टर नेगी जी एवं का दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ, जिन्होंने हमें ये मंच प्रदान किया जिस पर हम अपनी प्रतिभा को खुलकर दर्शा सकते हैं। हमने, मुझे बचपन से ही शौक़ रहा है कि मैंने, मुझे कविताएँ और गज़लें आदि पढ़ने का शौक़ रहा है। साहित्य की ओर मेरा रुझान शुरू से ही रहा है, परंतु हमें, हमारे पास एक मंच नहीं था। वो मंच हमें सूरज सिंह नेगी जी ने, हमारे एसडीएम साहब ने प्रदान किया है और इसके माध्यम से हमने अपनी प्रतिभा को उजागर करने का एक शुभ अवसर पाया है। नेगी जी ने जो ये प्रोग्राम चलाए हैं, ये कार्यक्रम चलाए हैं, प्रतियोगिताएँ चलाई हैं, उसमें ही मैंने सर्वप्रथम भाग लिया। तो इससे हमें बहुत कुछ सीखने को मिला। सर्वप्रथम जब हम स्टेज पर जाते हैं तो हमारे पैर कांपने लगते हैं, हमारे हाथ पैर कांपने लगते हैं, मन में एक अजीब सा सहमापन होता है, अजीब सा डर होता है, जिसकी वजह से हम खुलकर बोल नहीं पाते हैं। हम लोगों को अपनी बात रखने में सक्षम नहीं होते हैं। हम उस किसी भी बारे में उनको जानकारी नहीं दे पाते हैं। यहाँ तक कि हम अपने विचारों को की अभिव्यक्ति करने में भी घबराहट महसूस करते हैं। लेकिन इन कार्यक्रमों के माध्यम से हमने ये देखा है कि हमें बार बार इनसे मौका मिला है मंच पर जाने का। इनका जो समीक्षाएँ होती हैं, वाचन होते हैं, कविता पाठन होता है, उनकी वजह से हम मंच पर जाते हैं, हमें बोलने का एक अवसर प्रदान होता है। तो हमारे मन का वो भय, वो झिझक, वो सहमापन धीरे धीरे करके समाप्त होने लगता है। और ये सब हमारे नेगी जी और उनके समस्त जो इन कार्यक्रमों के संपादक रहे हैं, उनकी वजह से ही संभव हो पाया है। पत्र लेखन हो, कहानी समीक्षा हो, कहानी वाचन हो, या फिर अन्य कोई प्रोग्राम, जैसे किसी भी महापुरुष की जयंती हो तो उसके उपलक्ष्य में विभिन्न कार्यक्रम, जैसे मांडना प्रतियोगिता भी हुई है। तो इनसे पूर्व हम इनकी तैयारियाँ करते हैं। इन तैयारियों के में हम बहुत सी जानकारियाँ जुटाते हैं। जैसे हमने पर्यावरण के बारे में पाती लिखी तो उससे पहले हमने उसकी तैयारी की, हमने पर्यावरण के बारे में जाना, या फिर किसी महापुरुष हो तो उसके जीवन के बारे में, उनके जीवन वृत्त को सुनाने से पहले हम उनके जीवन के बारे में पढ़ते हैं। तो ऐसे करके हमें बहुत सारी जानकारियाँ मिली हैं। इन जानकारियों के से हमारी जनरल नॉलेज बढ़ती है। साथ ही महापुरुषों के कृत्यों के बारे में जानकर हमें उनसे प्रेरणा मिलती है और उनके श्रेष्ठ आदर्शों को हम अपने जीवन में उतार पाएँ और एक श्रेष्ठ व्यक्तित्व को धारण कर पाएँ, इसकी हमें एक शुभ अवसर प्राप्त होता है, इसका शुभ अवसर प्राप्त होता है हमें। इनसे सीख बहुत कुछ मिलती है। साथ ही जो साहित्य की कड़ियाँ आज धीरे धीरे कमज़ोर होती जा रही है, लोगों का साहित्य के प्रति रुझान कम होता जा रहा है, वहाँ इस प्रकार के कार्यक्रम साहित्य और हमारे बीच के धागे को मजबूत करने का कार्य करते हैं। हमारे स्कूल में भी हमारे बड़े सर द्वारा ऐसे प्रयास किए गए हैं। जब हमारी प्रार्थना सभा होती है तो उनके द्वारा बच्चों को, विद्यार्थियों को खड़ा खड़ा करके सबके सामने अपने विचार प्रकट करने के लिए बोला जाता है। इससे उनके भीतर का जो डर है, वो सहमापन है, वो समाप्त होता है। इससे उनको सीख मिलती है कि हाँ हमें भी कुछ करना है। साथ ही दूसरे विद्यार्थियों को भी सामने वाले विद्यार्थियों की बातें सुनकर प्रेरणा मिलती है कि मैं भी आगे जाऊँ और अपने विचारों को इस प्रकार व्यक्त कर सकूँ। तो मुझे भी कई बार ऐसे मौके देने के लिए मैं अपने बड़े सर का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। साथ ही समस्त गुरुजनों का धन्यवाद करता हूँ जिन्होंने मुझे सराहा और हमेशा आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया, साहित्य की ओर अपने रुझान को बरकरार रखने के लिए प्रेरित किया। कभी भी ऐसा नहीं कहा कि ये कोई ऐसा क्षेत्र नहीं है जहाँ आप जहाँ अपनी वृद्धि कर सको, जहाँ आप आगे बढ़ सको, नहीं। उन्होंने कहा कि साहित्य हमारी संस्कृति से जुड़ा हुआ है, तो हमें अपने संस्कृति के बारे में सोचना है। हमारे जितने भी ये धरोहर हैं उसे बरकरार रखना है और हमेशा उसे साथ लेकर चलना है, साथ लेकर आगे बढ़ना है। तो इसी कड़ी में श्याममल जी उदयपुर के, उनके एक पत्र का मैं, पत्र की मैं आपके सामने समीक्षा करना चाहता हूँ, अपने शब्दों में कुछ बताना चाहता हूँ। श्याममल जी ने अपने पुत्र को पत्र लिखा है और उस पत्र में उन्होंने अपने जीवन के सारे अनुभवों को, उन्होंने क्या-क्या अनुभव किया है, इस बात को उन्होंने अपने पुत्र को समझाने का प्रयास किया है। कहाँ-कहाँ व्यक्ति से गलतियाँ होती हैं उसके बारे में उन्होंने उसे समझाने का प्रयास किया है। तो उन्होंने बताया है कि जैसे आजकल के विद्यार्थियों में क्या होता है, आजकल के बच्चों में क्या होता है, वो अपनी तुलना अपने माता-पिता के जीवन से करने लगते हैं। यानी कि अपनी असफलताओं की तुलना पर पर्दा डालने के लिए वो अपने माता-पिता की असफलताओं को लेकर बात करते हैं, जबकि वो उनके त्याग, उनके संघर्ष को भूल जाते हैं। उनका जीवन किन परिस्थितियों में से गुजरा है इस बात को भूल जाते हैं। यूँ कहे तो हमारे दादाजी ने जो भी परिस्थितियाँ झेली हैं वो आज हम नहीं झेल रहे हैं। कई परिस्थितियों की वजह से वह पढ़ लिख नहीं पाए और कई मजबूरियों की वजह से उन्हें वो सफलताएँ नहीं मिली जो शायद वो अपने जीवन में चाहते थे। उन्होंने प्रयास बहुत किया है, उन्होंने संघर्ष बहुत किया है, शायद हमसे भी ज़्यादा, परंतु वो उन सफलताओं को पाने में असफल रहे हैं। परंतु उन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि मेरे पुत्र यानी कि हमारे माता-पिता को कोई कष्ट हो। उन्होंने कभी ये नहीं चाहा कि ये आगे नहीं बढ़े। उन्होंने हमेशा हर सुविधा उनको देने के लिए प्रयास किया।
हर फैसिलिटी उनको उपलब्ध करवाई जिनसे कि वो आगे बढ़ सके। परंतु हमारे माता-पिता के जीवन में और हमारे जीवन में भी बहुत बड़ा अंतर रहा। हमारे माता-पिता ने जब पढ़ाई की तो उन्हें ये नहीं पता था कि हमें कौन सा विषय चुनना है, इस विषय में आगे जाकर क्या होगा। उनके लिए विषय चुन लिया जाता था और बाद में उस पर उन्होंने संघर्ष किया है। परंतु आज के जीवन में ये बातें बिल्कुल भिन्न दिखाई देती हैं। आज विषय चुनने के कुछ सालों पहले ही हमें ये तक पता चल जाता है कि किस विषय को लेकर हम कहाँ तक जा सकते हैं, किस विषय को चुनने पर हमें कौन सी उपलब्धियाँ मिलेगी, कौन सी सफलताएँ मिलेगी, इन सब के बारे में हमें पता होता है। और साथ ही हमारे माता-पिता जो भी एक शिक्षित है तो वो हमें इन चीज़ों के बारे में जानकारी देते रहते हैं। तो हमें कभी अपने माता-पिता के संघर्षों को भूलना नहीं है। कभी हमें ये तुलना उनसे नहीं करनी है कि यार हम इस जगह पहुँच चुके हैं, शायद आपने वो सफलताएँ प्राप्त नहीं की हैं। तो उन्होंने ये सब बताया है। साथ ही श्यामल जी ने कहा है कि बचपन में माता-पिता हम पर क्रोध करते हैं, हो सकता है कभी हमारी गलतियों पर उन्होंने हमें डांटा हो, हमें पीटा हो, परंतु ये बात निश्चित है कि उन्होंने कभी भी हमारे बुरे की, बुरे के लिए हमें डांटा नहीं है। हमारे सुखद भविष्य की कल्पना करके, हमारे अच्छे जीवन के बारे में सोचकर ही उन्होंने हमें डांटा है, हम पर क्रोध किया है। क्रोध एक ऐसी चीज़ है जो मानव को अर्श से फर्श पर ला सकती है। जीवन में कभी क्रोध नहीं करना है। अगर एक सुखी भविष्य की और एक उज्जवल भविष्य की कामना करते हो तो हमें जीवन में संयम धारण करना ही होगा, क्योंकि संयम एक ऐसी वस्तु है जिससे हम कई उपलब्धियाँ पा सकते हैं। क्रोध इंसान की विवेक शक्ति को समाप्त कर देता है, हमसे कई बड़ी भूल करवा देता है जिसके लिए हमें जीवन में पछताना पड़ता है। जीवन की एक महत्वपूर्ण कड़ी है अनुशासन। अनुशासन जीवन के हर पहलू में होना चाहिए। यूँ कहे तो हमारी दैनिक दिनचर्या में समय पर उठना, अपने काम से निवृत्त होना, समय पर भोजन करना, समय पर टहलना, खेलना, सब कुछ पढ़ना, ये सब कुछ हमारे अनुशासन के बारे में बताता है। अनुशासन सिर्फ नित्य कृत्यों में ही नहीं है, अनुशासन है हमारे बोलने में, हमारी सभ्य भाषा में, वो एक अनुशासन है। अनुशासन हमारे चरित्र को प्रदर्शित करता है। अनुशासन हमें दिए गए संस्कारों के बारे में बताता है।
तो जीवन को यदि सुलभ बनाना है, जीवन को ऊंचाइयों के, सफलताओं के शिखर पर लेके जाना है, तो अनुशासन एक महत्वपूर्ण कड़ी है और इसे आपको अपने जीवन में उतारना ही पड़ेगा, क्योंकि बिना अनुशासन के ये मानव जीवन जीवन नहीं है, ये एक पशु जीवन के समान हो जाता है। तो अनुशासन का हमें बहुत ही ध्यान रखना होगा। साथ ही हमें अपनी इच्छाओं पर नियंत्रण करना होगा। हमारी इच्छाएँ असीमित असीमित हैं, जो कभी समाप्त नहीं होती। इच्छाएँ हमसे कभी कभी कभार इतनी गलतियाँ करवा बैठती हैं जिनके लिए हमें पूरी पूरे जीवन में पछताना ही पछताना होता है। यूँ कहे तो इच्छाएँ कभी समाप्त नहीं होने वाली है। एक इच्छा आपकी पूरी हुई कि आपके सामने दूसरी इच्छा उत्पन्न हो जाएगी। तो अपनी इच्छाओं पर नियंत्रण करना जरूरी है। जीवन में रिश्तों का बड़ा मोल है। रिश्ते अमूल्य हैं और बड़े नाजुक हैं। रिश्ते भावनाओं का, एहसासों का और आशाओं का एक समावेश है, जहाँ पर स्वार्थ का कोई स्थान नहीं है। आपको निस्वार्थ भाव से रिश्तों को अपनाना चाहिए। रिश्ते कोई व्यापार नहीं है जहाँ आप लाभ और हानि को देखो। तो जो रिश्ते निस्वार्थ भाव से, प्रेम भाव से अपनाए जाते हैं, वही सच्चे रिश्ते होते हैं। रिश्ते खून के हो या फिर संबंधों से बनाए हुए, हमें रिश्तों की कद्र करनी है, परवाह करनी है। रिश्तों में अपने स्वार्थ को नहीं लाना है, क्योंकि स्वार्थ से हम उन रिश्तों को खो बैठते हैं, उस आ, उस विश्वास को खो खो बैठते हैं जो हमने बड़ी मेहनत से प्राप्त किया है। रिश्तों में एक बार कड़वाहट आ जाए तो वो कभी समाप्त नहीं होती है। तो हमें रिश्तों को बरकरार रखना है, रिश्तों में प्रेम भाव रखना है, निस्वार्थ भाव से रिश्तों को अपनाना है। रिश्तों में हमसे आशाएँ होगी, भावनाएँ जुड़ी होगी, तो आशाओं पर भी खरा उतरना पड़ेगा और उन भावनाओं का भी हमें सम्मान करना पड़ेगा जो हमसे लगाए बैठे हैं। इंसान की बहुत बुरी आदत होती है कि वो अपने को दूसरों से तुलना करता है, बहुत ज़्यादा तुलना करता है, कभी धन दौलत को लेकर, कभी शोहरत को लेकर, कभी खूबसूरती को लेकर। तो ये तुलना इंसान के जीवन में दुख का कारण बनती है।
क्योंकि जब हम दूसरों से तुलना कर बैठते हैं तो हम अपनी उपलब्धियों को भूल जाते हैं। हम अपनी उपलब्धियों को की खुशी जो है उसे महसूस नहीं कर पाते हैं। हम अपनी असफलताओं को दूसरों की उपलब्धियों के साथ तुलनात्मक दृष्टि से देखते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। जैसे मान लो अगर आपने शुरू शुरू में एक सुबह सुबह आपने दौड़ना प्रारंभ किया, दौड़ते वक्त आपने एक सौ मीटर से हज़ार मीटर, फिर कुछ समय बाद में आपने पंद्रह सौ मीटर, एक महीने बाद आप पाँच हज़ार मीटर यानी कि पाँच किलोमीटर प्रतिदिन दौड़ रहे हैं। फिर आपको आपको कोई दोस्त मिलता है जो मैराथन दौड़ रहा है, तो आप जब उससे अपनी तुलना करने लगते हो तो आप सोचते हो कि मैं एक महीने में सिर्फ पाँच मीटर किलोमीटर दौड़ पाया हूँ और ये आज मैराथन दौड़ रहा है जहाँ पर पंद्रह किलोमीटर तक की ये दौड़ करता है। तो आप जब तुलनात्मक दृष्टि से देखते हो तो आपने जो उपलब्धि हासिल की है कि आप कुछ नहीं दौड़ पा रहे थे, वहाँ से आप पाँच किलोमीटर दौड़ पा रहे हो, तो इस उपलब्धि की खुशी को आप कहीं ना कहीं दुख का कारण बना देते हो इस तुलना के माध्यम से। तो जीवन में कभी तुलना नहीं करनी है। हाँ, ये जरूर है कि आप दूसरों से सीख ले सकते हो कि किस प्रकार उन्होंने अपने जीवन को सफल बनाया है, कितना संघर्ष किया है। यही होता है कि हम अपनी असफलताएँ लेकर बैठ जाते हैं, दूसरों के जीवन की उपलब्धियाँ देखते हैं, दूसरों से हम अपनी तुलना करते हैं और उनके संघर्ष को नहीं देख पाते हैं। तो हमें निरंतर प्रयास करते रहना है, निरंतर संघर्षशील बने रहना है और कभी भी अपनी तुलना किसी से नहीं करनी है, क्योंकि तुलना आपके खुशियों की हत्यारन होती है। श्याम जी ने अपने पुत्र को समझाया है कि हमें कोई ऐसा कृत्य नहीं करना है, कोई ऐसा कार्य नहीं करना है जिसकी वजह से हमारे देश की अखंडता, एकता को नुकसान पहुंचे। हमारा देश विभिन्न संस्कृतियों के लिए जाना जाता है, एकता के लिए जाना जाता है, अखंडता के लिए जाना जाता है। तो हमें हमारे राष्ट्र के कर्तव्यों का पालन करना है, अधिकारों का हनन नहीं करना है। हमें जात पात, धर्म के भेद को भुलाना होगा, क्योंकि इनकी वजह से कहीं ना कहीं हम लोगों से अपनापन नहीं बना पाते हैं। इनकी वजह से लोगों को हम अछूता समझते हैं और ये भारतवर्ष की एकता पर एक चांटा है।
हम इस एकता का हनन करते हैं भेदभाव करके। वो एकता एकता नहीं होती है। कभी ऐसा कोई कार्य नहीं करना है जिसकी वजह से लोगों के दिल को ठेस पहुँचे। हमारे देश के निवासी हैं सभी, तो हमें उनसे एक भारतीय की तरह व्यवहार करना है, ना कि हमें धर्म और जात पात के मसलों में उलझना है। संघर्ष जीवन में अत्यधिक है, जीवन में संघर्ष ही संघर्ष है। हर जगह आपको संघर्ष का सामना करना पड़ेगा, हर जगह। आप किसी भी क्षेत्र में चले जाइए और लोग समस्याओं से घबरा जाते हैं, कभी-कभार जीवन से निराश हो जाते हैं इस बात को लेकर कि यार मेरे जीवन में बस दुख ही दुख है, समस्याएँ ही समस्याएँ हैं। तो कहा जाता है कि problems are the sign of life, यानी कि समस्याएँ जीवन का प्रतीक है। जब तक समस्याएँ हैं तब तक आपका जीवन है, या फिर कहें तो जब तक जीवन है तब तक समस्याएँ होती रहेंगी। एक मुर्दा जब हो जाता है तो उसके शरीर को कोई ठेस नहीं पहुँचती है, उसे किसी समस्या से जूझना नहीं पड़ता है। तो जब तक जीवन है समस्याओं का सामना करना पड़ेगा और आपसे इन, आपको इनसे लड़ना पड़ेगा, क्योंकि समस्याओं से आप प्रखर बनते हो, आप अनुभवी बनते हो। तो समस्याओं से कभी निराश नहीं होना है। समस्याओं को हमेशा एक चुनौती की भांति लेना है और उससे एक टास्क की भांति लेना है, उसे पूरा करना है आपको। आज हम पाश्चात्य संस्कृति से बहुत ही ज़्यादा प्रभावित हैं, बहुत ज़्यादा। शायद हर व्यक्ति ने आज पाश्चात्य संस्कृति को अपना लिया है। पाश्चात्य संस्कृति का पहनावा हो गया है, पाश्चात्य संस्कृति का रहन सहन हो गया है, खान पान पाश्चात्य संस्कृति का हो गया है। और इसकी वजह से हम उस माहौल में ढल नहीं पा रहे हैं, हम अपनी संस्कृति से कहीं ना कहीं दूर होते जा रहे हैं। जो विरासत हमारे पूर्वजों ने बसाई उसका खंडन करते जा रहे हैं, उसे छोड़ते जा रहे हैं हम लोग। तो पाश्चात्य संस्कृति से हमने अपने शरीर को कमजोर कर लिया है और आज ये बात सबके सामने है कि पाश्चात्य संस्कृति के खान पान से, वहाँ के रहन सहन से प्रकृति कितना नाराज है। प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं है। आज जो महामारियाँ फैल रही हैं वो उन्हीं पाश्चात्य संस्कृति का कारण है जो हमने हमारे जीवन में ढाला है। हमारी भारतीय संस्कृति हमें बहुत कुछ अच्छा सिखाती है, यूँ कहे तो सब कुछ अच्छा सिखाती है।
हमारी संस्कृति ने हमें ये सिखाया है कि हमें शुद्ध शाकाहारी भोजन करना है, जो हमारे शरीर के लिए, हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। परंतु हम उन पाश्चात्य संस्कृति को अपनाने में, उनका अनुसरण करने में लगे हुए हैं। आज इंटरनेट के दौर ने सूचना में क्रांति कर दी है। आज लोग अपना ज़्यादा से ज़्यादा वक्त सोशल साइट्स पर बिताते हैं। फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, ट्विटर हो या फिर और कोई भी। जिन चीज़ों को व्यक्ति की नज़दीकियाँ बढ़ाने के लिए बनाया गया था, जिन चीज़ों को व्यक्ति दूर दूर होकर भी पास महसूस करे इसके लिए बनाया गया था, उन्हीं चीज़ों ने आज लोगों में दूरियाँ ला दी हैं। आज जब लोग आपस में बैठते हैं ना, तो वो अपना फ़ोन निकाल लेते हैं और फ़ोन पर कुछ करते रहते हैं, बस आपस में बातचीत बंद हो जाती है। जिन चीज़ों को इंसान की भावनाओं को जोड़ने के लिए बनाया गया था ताकि इंसान जब दूर रहे तो उनमें वो दूरियाँ ना आ जाए कहीं ना कहीं, उसके लिए ये चीज़ें बनाई गई थी। और आज इन्हीं चीज़ों ने व्यक्ति के जीवन में दूरियाँ ला दी हैं। पास होकर भी इंसान अपनों से दूर लगता है। ये चीज़ें हैं तो बहुत सारी चीज़ें जो जीवन में हमें सीखने योग्य हैं, वो श्यामल जी ने अपने पुत्र को समझाने का प्रयास किया है। और ये चीज़ें सत्य भी हैं जो उन्होंने अपने पुत्र को समझाया है। किसी भी व्यक्ति को अपने तरीके से जीने का पूरा अधिकार है, परंतु इन अधिकारों को लेकर, हमारे जो मौलिक अधिकार हैं उनको लेकर हमें चलना ही होगा। दूसरा पत्र था, पत्र है देवदत्त शर्मा जी का। देवदत्त शर्मा जी अजमेर जिले के हैं, तो उन्होंने अपने पुत्र को पत्र लिखा है और पत्र इस बारे में है कि हम शिक्षा अर्जन करते हैं तो शिक्षा अर्जन करने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि हम हमारे जीवन में केवल एक अच्छे भविष्य की कल्पना कर रहे हैं। नहीं, शिक्षा का मतलब है शिक्षा अर्जन करके हमें अपने जीवन के मौलिक अधिकारों, हमारे जीवन मूल्यों की रक्षा करनी है। इसी संबंध में उन्होंने अपने पुत्र को पत्र लिखा है।
देवदत्त जी ने बताया है कि हमारे परिवेश में पैसों का महत्व है। आज पैसों के बिना कोई चीज़ संभव नहीं है। हर चीज़ में आपको पैसे खर्च करने ही होंगे। यहाँ तक कि हमारी शिक्षा नीति, हमारी शिक्षा में भी जब आप पैसे लगाते हो तो ही आप एक अच्छी और उच्च शिक्षा प्राप्त कर पाते हो। आपको अगर एक अच्छे विद्यालय में, एक अच्छे इंस्टीट्यूट में जाना है तो आपको पहले पैसे खर्च करने पड़ेंगे। हाँ, स्कॉलरशिप वगैरह होते हैं, लेकिन ज़्यादातर बात यही है कि आप पैसों के बिना कुछ नहीं कर सकते। परंतु ये बात भी सत्य है कि पैसा ही जीवन में सब कुछ नहीं है। हमारे जीवन के मूल्यों का भी कहीं ना कहीं जीवन में स्थान है और कहीं ना कहीं क्या हमारे जीवन में हमारे जीवन मूल्य ही सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण रखते हैं। जीवन मूल्य जीवन मूल्य हैं हमारे यहाँ की ईमानदारी, सच्चाई, ये सब हमारे जीवन मूल्य हैं। हमें माता पिता का, इनका सबका सम्मान करना है। आज यही होता है कि जो माता पिता है वो हमारे अपने बच्चों से आशाएँ रखते हैं कि वो दूर जाकर पढ़ें, लेकिन उन्हें कभी ये नहीं लग, वो कभी ये नहीं सोचते कि ये हमसे इतना दूर हो जाए कि हम इसे कभी देख भी ना पाएँ। तो हम, हमें कभी अपने माता पिता से इतना दूर नहीं होना है। कभी हमारे जो संस्कृति है, हमारी सांस्कृतिक धरोहर है, उससे कभी इतना दूर नहीं जाना है कि हम अपनों से बिछड़ जाएँ। जिन माँ बाप ने हमें अपने सपनों को बेचकर पढ़ाया है या अपने सपनों को बेच दिया है हमारे सपनों की खातिर, तो उस, उन माँ बाप के लिए हमें कुछ करना है। उन माँ बाप को जीवन में सहारा देना है। वो माँ बाप सोचते हैं कि आगे जाकर ये हमारा सहारा बनेगा। अपने दिल पर पत्थर रखकर वो अपने बेटे को कहीं दूर दराज पढ़ने के लिए भेज भी देते हैं, परंतु वो कभी ये नहीं चाहते कि वो उससे दूर हो। कभी वो ये नहीं चाहते कि उसका, उनका और उनका प्रेम जो है वो कहीं रह जाए। नहीं, वो हमेशा यही चाहते हैं कि हमारा बेटा हमारे साथ रहे, हमारे आंखों के सामने रहे। तो हमें हमेशा उनका सम्मान करना है, उनके साथ खड़े रहना है। जिन माँ बाप ने सीढ़ी बनकर हमें सफलता के शिखर तक पहुंचाया है, उस माँ बाप का मान सम्मान, उन्हें उतना प्रेम देना है, उतनी खुशियां देनी है जितना वो हमसे चाहते हैं।
बुढ़ापे में हम उनका सहारा बने, यही उनकी आशाएँ होती हैं, यही उनकी हमसे अपेक्षाएँ होती हैं कि हम उनके लिए वो सब करें जो उन्होंने सोच रखा है। यदि उन्होंने हमारे लिए त्याग और बलिदान किया है तो वो भी हमसे आशाएँ करते हैं कि हम भी उन्हें सुख दें, उन्हें प्रेम दें, वो प्यार दें जिसके लिए वो कहीं ना कहीं तरस जाते हैं। हमें अंत में मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा कि साहित्य हमारे जीवन से जुड़ा हुआ है। विज्ञान के इस सफ़र में भी हमें साहित्य को नहीं भूलना है, हमारी संस्कृति से जुड़े रहना है। हमें अपनों से अपनों को जोड़ता है साहित्य, तो इस इन इस प्रकार के कार्यक्रमों में हमें भाग लेते रहना है और हमारी संस्कृति से जुड़े रहना है, हमारी इस विरासत को बचाए रखना है। और कहीं ना कहीं जहाँ हम इस क्षेत्र से छूटते जा रहे हैं उसमें हमें वापस आना है, क्योंकि साहित्य के बिना हम अधूरे हैं, साहित्य के बिना हम बहुत सी वास्तविकताओं से दूर रह जाते हैं। तो बस अब इतना कहकर ही मैं ये समाप्त करता हूँ और अंत में मैं सभी गुरुजनों को, अपने जितने भी प्रशासनिक अधिकारी हैं जिन्होंने इन कार्यक्रमों को चलाया है और साहित्य के प्रति हमारी रुचि को बढ़ाने का कार्य किया है, उनको दिल से धन्यवाद करना चाहूँगा। और अपने अध्यापकों का, अपने आचार्य गणों का भी बहुत बहुत आभार प्रकट करना चाहूँगा जिन्होंने मुझे इस लायक समझा और हमेशा सराहा, हमेशा प्रगति के पथ पे आगे बढ़ने को कहा। अब यही है कि सत्य यही है कि हमें विज्ञान और साहित्य को लेकर चलना होगा। हमारी जननी जन्मभूमि ने हमें जो विरासत दी है इस साहित्य के तौर पर, वो हमें संभाल कर रखनी होगी और हमें अपने माता-पिता का सम्मान करते रहना है, हमें हमारे गुरुजनों का सम्मान करते रहना है, हमारी देश से प्रेम करना है, हमारी, हमारे आचार विचार जो हमें अपनी संस्कृ-, हमारी संस्कृति ने सिखाया है, उन सब के बारे में सोचना है, हमें विचार करना है हमें। और ये संस्कृति ही है, ये साहित्य ही है जिन्होंने हमें संस्कारवान बनाया है, भारत को विश्व गुरु बनाया है। आज भारत को, भारत की छवि विश्व गुरु के रूप में जानी गई है, तो वो इन सब की ही then है। तो कहीं ना कहीं विज्ञान के इस दौर में हमें इन चीज़ों को भूलना नहीं है।
इन सब के लिए हमें हमेशा तैयार रहना है, हमेशा तत्पर रहना है कि कहीं भी हो हमें हमारी संस्कृति से जुड़े रहना है। हमें हमारे साहित्य, हमारी संस्कृति, हमारे देश, हमारे आचार विचारों, इन सबसे जुड़े रहना है। और अंत में माँ शारदा को नमन करता हूँ। यही है कि जीवन में आगे बढ़ते रहना है, संघर्ष करना है और सब कुछ अच्छा होगा जीवन में। जीवन के तौर तरीकों से, पाश्चात्य संस्कृति से मुक्त रहना है। बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा। धन्यवाद। तो देवदत्त जी ने भी हमें बहुत कुछ सिखाया है, हमें श्यामल जी से बहुत कुछ सीखने को मिला है। देवदत्त जी का मुख्य बिंदु यही रहा है कि हमें हमारे संस्कृति से दूर नहीं जाना है। विदेशों में पढ़ने के लिए भी हम जा सकते हैं, परंतु हमें हमारी दे, हमारे देश से, हमारी संस्कृति से दूर नहीं होना है, हमारे माता पिता से दूर नहीं होना है। जिन माता पिता ने हमें जन्म दिया, हमारे लिए त्याग किए, और जिन माता पिता ने हमें सफल बनाने के लिए अपना सब कुछ त्याग दिया, उस माता पिताओं का हमें हमेशा सम्मान करना है, हमेशा उनके साथ खड़े रहना है। कहीं ना कहीं उनको ये ना लगे कि हमें उनको बेबस नहीं छोड़ना है। विदेशों में रहकर या फिर दूसरे शहर में जाकर वहाँ की चमक धमक से, वहाँ के भौतिक, वहाँ की भौतिकता से आकर्षित होकर हम अपने माता पिता को भूल जाते हैं। आज के दौर में यही हो रहा है। आज के दौर में सभी अपने माता पिता से कोसों दूर चले जा रहे हैं, उन्हें वृद्धाश्रम में भेज रहे हैं। तो ये सब गलत है। हमारे माता पिता ने कभी हमसे ये आशाएँ नहीं की थी कि हम उनके साथ ऐसा बर्ताव करेंगे। हमारे माता पिता ने हमसे कहीं आशाएँ लगाई थी, कहीं उम्मीदें थी हैं उनको कि भविष्य में हम उनका नाम रोशन करेंगे, अच्छी सफलता प्राप्त करके उन्हें सुख देंगे, उनको वो सब देंगे जो उन्होंने हमारे लिए छोड़ा था। उनके वो सारे सपने पूरे करने हैं हमें, जो कहीं ना कहीं हमारी वजह से, हम पर सब कुछ न्योछावर करने की वजह से रह गए हैं।
और साथ ही हमारी संस्कृति में जो गुण हैं वो शायद कहीं नहीं मिलेंगे आपको। हमारा देश हमें जो कर्तव्य सिखाता है, जो सब कुछ सिखाता है, वो और कहीं नहीं है। यहाँ की विरासतें, यहाँ की धरोहरें सबसे भिन्न हैं। इसीलिए भारत देश महान है, सदा रहे रहेगा। और कोई ऐसा कृत्य नहीं करना है जिसकी वजह से देश के गौरव को, सम्मान को ठेस पहुँचे। और यही है कि ईश्वर में आस्था हमेशा बनाए रखनी है, क्योंकि ईश्वर ही है जिसने संसार बनाया है, इस ईश्वर ही है जिन्होंने हमें जीवन प्रदान किया है। और वास्तविक में ईश्वर वही ऊर्जा है जिसने हमें जीवन दिया है, इस सृष्टि का निर्माण किया है। धर्मों के में उलझकर या पूजा पाठ के चक्कर में उलझ के हमें नहीं रहना है। हम जरूरी नहीं है कि पूजा करके, पूजा पाठ करके या फिर मूर्त के रूप में भगवान को पूज कर ही उनमें आस्था दिखा सकते हैं। आस्था हमारे मन में होनी चाहिए, हमारे विचारों में होनी चाहिए। ईश्वर सब में है, ईश्वर एक है, ये सोचकर हमें सर्वधर्म सद्भाव का ध्यान रखना होगा। हम वो भाव हमारे भीतर होना चाहिए। कभी ये नहीं होना चाहिए कि हम धर्म के बारे में झगड़ें, क्योंकि जब धर्म पक्षियों को ये पूछा जाता है कि आप इस धर्म के बारे को लेकर क्यों झगड़ रहे हो, तो उनका उत्तर होता है कि हम हमारी संस्कृति को बचा रहे हैं, वो ठीक है, हम हमारे ईश्वर को बचा रहे हैं, ये कहाँ तक संभव है? जिस ईश्वर ने इस सारी सृष्टि का, इस सारे ब्रह्मांड का निर्माण कर दिया, जिस ईश्वर ने ये सब कुछ बनाया है, ये सब कुछ निर्मित किया है, हमें बनाया है, तो हम कौन होते हैं जो उनकी रक्षा कर सकें? वो अपनी रक्षा स्वयं कर सकता है। वो उसके उसके लिए हम कुछ नहीं है। चुटकी मात्र बजाने से हम नष्ट हो सकते हैं, तो हम किससे किसको बचा रहे हैं? ये सब धर्म ये कहीं ना कहीं इंसान को इंसान से ही दूर कर रहे हैं, इंसानियत खत्म कर रहे हैं। धर्म के नाम पर आज जितना वो आतंकवाद छाया है, वो शायद और किसी विषय पर नहीं है। धर्म को लेकर आज इंसान ही इंसान को मार रहा है, मानवता धर्म को भुला बैठा है। ये कभी ईश्वर ने नहीं सोचा था। ईश्वर ने इंसान बनाया है और इंसान ने बनाए हैं धर्म। तो देवदत्त जी और श्याम मठपाल जी ने अपने पुत्र को यही समझाने के लिए का प्रयास किया है कि जीवन में निरंतर प्रयास करते रहो, तुलना मत करो अपनी, हमारी संस्कृति से जुड़े रहो, हमारे माता पिता का, गुरुजनों का सम्मान करते रहो और हमारी साहित्यिक धरोहर से जुड़े रहो। यही है जीवन में, इन सबसे हमें विमुख नहीं होना है। हमारे जितने भी कर्तव्य हैं उनसे दूर नहीं जाना है। और अंत में ये कहना चाहता हूँ कि जो ये प्रोग्राम किए गए हैं उनकी वजह से हमें एक मंच मिला और हम अपनी प्रतिभा को दिखा पाए। उसके लिए हम सभी प्रशासनिक अधिकारियों को जिन्होंने इन कार्यक्रमों को संपादन करने में अपनी भूमिका निभाई, उनका तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ और उनका बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूँ और चाहता हूँ कि ऐसे प्रोग्राम हमेशा होते रहे जिनसे हमें एक मंच मिलता रहे, हमें अपनी प्रतिभाएं दिखाने का एक मौका मिलता रहे और हमें अपने आप को प्रखर बनाने का एक मौका मिलता रहे। हमने अपने ही भावों को तब जाना जब हमने पाती लेखन ये किए, हमने अपने शब्दों के सौंदर्य को तब पहचाना, शब्दों की महत्ता को तब जाना। तो सबके लिए ये शुभकारी है। अंत में सभी को धन्यवाद करता हूँ।